आशा भोंसले और लता मंगेशकर का हिंदी संगीत में बहुत बड़ा योगदान रहा है। आशा भोंसले ने राहुल देव बर्मन के साथ मिलकर कई मुश्किल गाने दिए जिनमें वेस्टर्न म्यूजिक का टच था। साल 1966 में आई फिल्म तीसरी मंजिल का गाना आजा आजा मैं हूँ प्यार तेरा भी बेहद ही मुश्किल गाना था जिसे आरडी बर्मन ने आशा भोसले से गवाया। इस गाने के लिए आशा भोसले को 10 दिनों तक रियाज करना पड़ा जो कि अमूमन वो करती नहीं थी। आशा भोसले ने अपने एक इंटरव्यू में भी कहा था कि जब आरडी बर्मन ने उन्हें ये गाना दिया तो उन्हें लगा कि वो इतना मुश्किल गाना नहीं गा पाएंगी। अनु कपूर ने इस किस्से का जिक्र अपने रेडियो शो में किया था। आशा भोसले ने कड़े रियाज के बाद गाना गाया जिसे सुनकर आरडी बर्मन बेहद खुश हुए। उन्होंने इनाम के तौर पर आशा भोसले को 100 रुपये दिए। उनकी खुशी देखकर आशा भोसले ने उनसे अपने मन की बात कह डाली। उन्होंने आरडी बर्मन से शिकायती लहजे में कहा, तुम सभी अच्छे गाने तो दीदी लता मंगेशकर को दे देते हो और मुझे वो गाने देते हो जो मुश्किल होते हैं और जिन्हें कोई और नहीं गा पाता। उनकी इस बात पर आरडी बर्मन ने कहा कि तुम सभी तरह के गाने गा सकती हो, इसलिए मैं बनाता हूँ, अगर नहीं गाओगी तो मैं मुश्किल म्यूजिक कंपोज नहीं करूँगा। आशा भोसले ने इसके बाद भी आरडी बर्मन के साथ मिलकर कई मुश्किल गाने गाए जो आज भी हिट हैं। आशा भोसले और आरडी बर्मन में साथ काम करने के दौरान ही प्यार हुआ। दोनों पर पश्चिमी संगीत का प्रभाव था जिस कारण दोनों और करीब आए। जब दोनों ने शादी का फैसला किया तो आरडी बर्मन की मां नाराज हो गई। वो आशा को अपने घर की बहू बनाने के खिलाफ थी। इसके कुछ समय बाद आरडी बर्मन के पिता एसडी बर्मन का निधन हो गया जिसके बाद उनकी मां को मानसिक बीमारी हो गई। मां की खराब हालत को देखते हुए आरडी बर्मन ने आशा भोसले से शादी कर ली। दोनों की शादी साल 1980 में हुई थी। आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। जय हिंद।